आप सभी लोगों को Pihu's Kitchen में स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे भिंडी की सब्जी। सब्जी तो तरीके से बहुत आप लोग बना के खाते हैं, पर ये ट्रिक से आप लोग कभी तो आपने हमारी रेसिपी देख रहे हैं तो ये ट्रिक से ज़रूर बनाइए और खाइए। अगर अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए। तो चलिए देखिए, हम सबसे पहले यहाँ पर लिए हैं एक किलो भिंडी। तो हमारे भिंडी को हम अच्छे से दो पानी से धोकर सूती कपड़ा से हमने पोंछ दिए। इसके ऊपर का जो रोआ रहता है अच्छे से साफ भी हो गया है। तो साफ बहुत आसान से हो जाता है। कॉटन के कपड़ा से पोंछ देंगे तो देखिए इसके बीच में हमने कट लगा रहे हैं। कट लगाना जो है हम इसके अंदर जो है मसाला भरकर हम सब्जी बनाएंगे। तो ये ट्रिक से आप ज़रूर बनाइए और खाइए। तो देखिए यहाँ पर हमने लिए हैं खूब सारा हरी मिर्ची और तीन हमारे प्याज है और अदरक है और लहसुन की तो हमने जो मिर्चा लिए हैं वो बिल्कुल तीखा नहीं, इसलिए ज़्यादा यहाँ पर लग रहा है।
कली।
तो आप अपने तीखा अनुसार यहाँ पर मिर्चा ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लेके हम कूटने कूटने में हम इसका सब दरदरा जो है हम पेस्ट बनाएंगे। अगर आपको बनाना है तो मिक्सचर जार में भी यहाँ पर बना सकते हैं। तो हमारा पेस्ट जो है बन गया है। तो देखिए हम सबसे पहले लिए हैं पेन। तो हम गैस ऑन कर कर यहाँ पर हम रख देते हैं। यहाँ पर हम लिए हैं सरसों का तेल। तो चलिए सरसों का तेल आपके घर मीठा है तो आप मीठा भी बना सकते हैं। यहाँ पर सरसों के तेल में सब्जियाँ क्या बनाती है तो थोड़ा सोन लगता है। तो देखिए खाने का उसका कुछ अलग ही मज़ा रहता है सरसों का तेल का। तो देखिए जो है तो हमारा तेल गरम हो गया है। तो हमने जीरा एक चम्मच यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। ज़्यादा हमारा जो है ऑयल भी नहीं लगेगा। तो हमने जो दरदरा अपना पेस्ट बनाकर रखे हैं लहसुन और अदरक की, तो हमें यहाँ पर फ्रेंड्स हम भूनेंगे। अगर ये ट्रिक से आप बनाएंगे तो आपकी सब्ज़ी भिंडी की इतनी टेस्टी बनेगी। ये भिंडी की सब्ज़ी तो छोटे बड़े सभी को पसंद आती है, पर ये ट्रिक से आप लोग ज़रूर बनाइए और खाइए। यकीन मानिए कि आपकी उंगलियां सब लोग चाटते रह जाएगा। तो हमने जो पेस्ट बनाकर रखे हैं तो दो मिनट तक अच्छे से हम भूनेंगे। जब तक भूनेंगे कि इसका जो है कलर ना चेंज हो। तो गैस का फ्लेम जो है एकदम स्लो करके यहाँ पर आपको भूनना है। तो देखिए जो है कलर भी इसका हल्का चेंज हो गया है। तो हमें थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर ब्राउन कलर का नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर हम ले रहे हैं स्वाद अनुसार नमक हो गया और एक चम्मच धनिया पाउडर ले लिए हैं और आधा चम्मच जीरा पाउडर हो गया। कलर अनुसार हल्दी पाउडर ले लिए हैं। तो ज़्यादा हम यहाँ पर मसाला नहीं ऐड कर रहे हैं, सिर्फ घर के सामान से हम तैयार करेंगे। तो देखिए हम ले लिए हैं आधा चम्मच गरम मसाला। तो ये ट्रिक से आप लोग बनाएंगे फ्रेंड्स ना, आपकी सब्ज़ी जो इतनी टेस्टी बनेगी कि हम आपसे क्या बताएं। सभी सब लोग तो सब्जियां खाते हैं, पर अपना बनाने का जो तरीका है तो सबका अलग-अलग तरीका होता है बनाने का। तो देखिए जो है हमारी मसाला अच्छे से बन भुना भी गया है। तो चलिए अब हम भरते हैं भिंडी में। तो हमें सारे मसाला भिंडी के अंदर, जैसे बैगन में, जैसे भरवा बनाते हैं बैगन का, आलू का, तो इसी तरह हम सब मसाले भिंडी के अंदर भर देंगे। तो हमारे मसाले जो है अभी गर्म है, उतना गर्म नहीं है पर अभी गर्म है। सुबह का टाइम है, लेट हो रहा है खाने के लिए, तो इसलिए हम ठंडा नहीं किए। आप आप मसाला ठंडा कर कर भी आप हाथों से भर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर सब्ज़ी आप बनाएँगे ना तो आपकी लिसलिसी भी सब्ज़ी नहीं होगी, बिल्कुल चिपचिपी नहीं होगी, अच्छी भी बनेगी। जैसे मैं भिंडी की सब्ज़ी अगर बनाएँगे, मसालेदार बनती है तो चिपचिपी हो जाती है कि बहुत लोग को पसंद नहीं आता है। तो देखिए जो है हमारा मसाला भी अच्छे से पक गया है और बस भिंडी को पकाने में आपको सिर्फ पाँच मिनट उसको सॉफ्ट करने में लगेगा। तो आप ये ट्रिक से आपको बनाने में बहुत इजी है, ये ट्रिक से आप बनाइए, देखिए कितनी टेस्टी भी बनेगी। भिंडिया की सब्ज़ी तो सभी लोग को पसंद आता है, छोटे बड़े, पर लिसी लिसी हो जाती है तो किसी को पसंद नहीं आता है। तो अगर ये ट्रिक से आप बनाएँगे तो बिल्कुल लिसी लिसी भी नहीं होगी और एकदम आपकी भिंडी जो है अक्खी अक्खी दिखेगी। तो हमने सारे मसालों को हम इसी तरह भिंडी में भर देंगे। तो तो सारे मसाले हमें यहाँ में भिंडी में भर देना है। तो हमारी रेसिपी आपकी आपको अच्छी लगेगी तो आप लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए, कर दीजिएगा। तो देखिए हमारी भिंडी में हम भरकर सारे मसाला यहाँ पर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब अब देख लेते हैं हम दूसरी कढ़ाई। तो हम कढ़ाई में ले रहे हैं यहाँ पर सरसों का ऑयल। तो देखिए हम थोड़ा ऊपर तक गिरा रहे हैं ऑयल, हमें ज़्यादा तेल यहाँ पर नहीं लगेगा। तो बनाने में जैसे आप सूखी सब्ज़ी भुजिया वुजिया बनाते हैं ना, सिर्फ उतना ही तेल लगेगा, पर बनाने का जो तरीका है अलग है, उससे भी टेस्टी है। तो देखिए हम एक एक कर कर सब हमें इसमें ऐड कर दिए हैं। तब इसको हमने फ्रेंड्स देखिए हमारी जो भिंडी है हम कवर कर देते हैं दो मिनट के लिए। फिर दो मिनट के बाद हम देखेंगे तो देखिए यहाँ पर दो मिनट हो गया है। तो देखिए जो सब्ज़ी है बहुत जल्दी बन जाती है और सॉफ्ट हो जाता है, भिंडी बहुत नरम रहती है। तो आप मसालेदार सब्ज़ी बना रहे हैं तो चिपचिपी आपकी ये ट्रिक से बनाएँगे तो बिल्कुल नहीं बनेगा, एकदम अच्छे से सबको पसंद आएगा। कितने लोग के अगर चिपचिपी सब्ज़ी हो जाती है तो पसंद नहीं आता है, तो अगर ये ट्रिक से बनाएँगे तो आपकी सब्ज़ी जो है चिपचिपी नहीं बनेगी। तो देखिए जो है हम कवर कर दिए हैं तो हमारा यहाँ पर देखिए एकदम पूरे परफेक्ट पाँच मिनट हो गए, हमारी सब्ज़ी जो है बन गई है। यहाँ पर हमारा ऑयल भी आप लोगों को पता चला देखने से नहीं है, कढ़ाई में पकड़ा भी नहीं है। तो आप फ्रेंड्स देखिए हम हाथों से आपको दिखा रहे हैं। तो आपने ये ट्रिक से बनाएँगे तो आपकी सब्जियाँ लसर लसर नहीं करेगी। तो ज़रूर अगर आपकी अच्छी लगेगी हमारी रेसिपी तो आप लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए, आप लोग कर देना। मैं मिलूँगी आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय।